और अब जो है मैं जिन्हें मंच पर आमंत्रण देना चाह रही हूं, और बिल्कुल जितेंद्र सर ने बिल्कुल सही कहा, मुझे दुष्यंत कुमार जी का वो शेर याद आ रहा है कि इस नदी की धार से ठंडी हवा आती तो है, नाव जर्जर ही सही लहरों से टकराती तो है, और एक चिंगारी कहीं से ढूंढ लाओ दोस्तों, इस दिए में तेल से भीगी हुई बाती तो है। तो इस देल इस दिए को प्रज्वलित करने के लिए आज हम सब यहाँ पर एकत्र हैं और इसी क्रम में आगे आमंत्रण दे रही हूँ आदरणीय G D Pandey ji, जो कि सहायक निदेशक कारखाना है। G D Pandey sir, please आप आएं और अपने बहुमूल्य विचार रखें। और चूंकि हम सभी को सुनेंगे जितने लोग यहाँ हैं, तो बस थोड़ा सा हम समय का ध्यान रखेंगे। ये सभी के लिए मैं कहना चाह रही हूँ, विनम्र आग्रह है कि हम समय सीमा में, मतलब पांच मिनट में अपने तमाम पहलुओं को, तमाम बिंदुओं को यहाँ रखेंगे।
Thank you. नमस्कार। मंच पे आसीन सभी मेरे माननीय अतिथि और सामने बैठे प्रबुद्ध वर्ग के लोगों, कहने को तो बहुत कुछ है जिनको भी सुनना बाकी है, लेकिन हिंडन नदी के इस विकृत रूप के लिए कहीं ना कहीं समाज में हम लोग भी जिम्मेदार हैं। मिश्रा जी ने एक बात कही थी, बैलगाड़ी, बैल आगे चला गया, गाड़ी पीछे रह गई तो कुछ नहीं होगा, गाड़ी आगे है बैल पीछे हो गया तो गाड़ी आगे नहीं चलेगी। तो हमारा सामंजस्य इस पूरी योजना को साकार करने में, सफल करने में सामूहिक सहयोग जिला प्रशासन, समाज के प्रबुद्ध वर्ग और योजनाएं, उनको अमल में लाने के लिए डॉक्टर साहब एक बात कर रहे थे, डॉक्टर नागर, मैं इस बात पे बिल्कुल अप्रिशिएट करता हूँ, शिद्दत, लगन और हौसला। शिद्दत, लगन और हौसला, ये तीन चीजें हैं जो किसी भी योजना को सफल बनाती हैं। और इन तीनों का समावेश ही समाज को ये जो हम जिस सपने को साकार करना चाह रहे हैं इसको निश्चित रूप से पूरा करेगी। मैं किसी पे एक लाइन लिख के लाया था जो मैं शेयर आपसे शेयर कर रहा हूँ, कल बैठे बैठे यही मैं कर रहा था। सर मैम आपका आज्ञा है, हौसलों और शिद्दत में कमी बस एक बात का एहसास कराती है। हौसलों और शिद्दत में कमी बस एक बात का एहसास कराती है कि इस पुनीत कार्यों को पूरा करने में अभी और काम करना बाकी है।
अगर हौसला हारे तो आगे क्या होगा, अगर हौसला हारे तो आगे क्या होगा, अभी आगे और भी इम्तिहान बाकी है। आज हमने इसकी इबारत तो लिख दी है, आज मैं आज की बात कर रहा हूं, पच्चीस साल से क्या हुआ भूल जाइए। आज तीन दिन से हम इस प्रयास में हैं, डॉक्टर नागर का प्रयास, सत्येंद्र जी का प्रयास, utthan samiti का प्रयास। आज हमने इसकी इबारत तो लिख दी है, अब सिर्फ इतिहास बनाना बाकी है, सिर्फ इतिहास बनाना बाकी है। हम, आप, सरकार तीनों मिल जाएं, काम निश्चित रूप से होगा। मुझे याद है, मैं आज से पंद्रह साल पहले शाकुंभरी गया था सर, इस नदी का पानी वहीं से चलता है और रास्ते भर इतना निर्मल और मतलब साफ पानी कि उसको पिया जा सकता है। मैं नहाने की बात नहीं कर रहा हूँ, उसको पिया जा सकता है कि ऑलरेडी फिल्टर्ड पानी शिवालिक की पहाड़ियों से आ रहा है। वो इतना निर्मल पानी जिसमें तलहटी दिखती है, वो पानी ghaziabad आते आते यहाँ तक कि गौतम बुद्ध नगर में यमुना से मिलने मिलने से पहले शायद बताया जाता है कि चार हज़ार क्यूसेक पानी इसमें मिलाया जाता है ताकि उसकी थोड़ी पवित्रता को बरकरार कर दिया जाए, उसकी गंदगी को कम कर दिया जाए। उसकी हालत यह है कि हाथ अगर पानी में डाल दो, ये मैंने सुना है, जहाँ निर्मल जल में हाथ डालो तो रेखाएं नजर आती हैं, वहीं हमारे ghaziabad में और गौतम बुद्ध नगर में अगर उस पानी में हाथ डालो तो रेखाएं नजर नहीं आती हैं। तो गंदगी या अपवित्रता जो है ये किसकी है? सही कहा कि सात जिलों के आसपास में रहने वाले हम जैसे लोग ही हैं, हमारे काम हैं जो हम जो कर्म कर रहे हैं, नदियों का, वनों का ख़त्म कर रहे हैं, जल संचयीकरण हमारा ख़त्म हो चुका है, हम औद्योगिक क्रियाकलाप कर रहे हैं। सत्येंद्र जी ने एक बात कही कि सिर्फ नाम मात्र के लिए E T P, sir C B C B से हैं आप, जीरो डिस्चार्ज। जीरो डिस्चार्ज का मतलब है कि कारखाने से पानी बाहर ही ना आए, वो उसका शोधन करके उसको अपने कारखाने में अन्य कार्यों में प्रयोग में लाए। इस पे भी सर बहुत प्रयास जरूरी है, क्योंकि इंडस्ट्री को मोटिवेट करने की ज़रूरत है। अगर उसी इंडस्ट्री वाले को इसी हरनंदी पे हम यहाँ पे खड़ा कर दें, कह दें कि एक बार इसमें आचमन कर ले, नहीं करेगा।
तो उसको इस बात का एहसास दिलाने के लिए सर हमारा प्रयास होना चाहिए और यही सर मेरी कामना है। और मैं तो सर मैम अभी मैं रिटायर हुआ हूँ, मैं सहायक निदेशक कारखाना था यही ghaziabad में। तो रिटायरमेंट के बाद मैंने भी अपने आप को समर्पित किया है, क्योंकि नौकरी रहते इतने करता, नौकरी रहते भी किया, लेकिन अब मैं अपने आप को इसमें पूरी तरह से समर्पित कर रखा है मैंने। और मैं इसमें जितना भी सहयोग होगा utthan samiti को और मेरे पर्यावरणविदों को और प्रशासन को, मैं अपना पूरा सहयोग दूंगा। धन्यवाद।
बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत धन्यवाद। और अब